आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं, जैसे कि आप सबको जानकारी होगा कि पटना हाईकोर्ट ने एक बड़ा जजमेंट दिया था कि जून 2019 तक के रिक्तियों को जोड़ करके शिक्षकों की बहाली करें। जी हाँ, आपको बता दें सत्रह फरवरी 2020 को पटना हाईकोर्ट ने जो जजमेंट दिया था कि जून 2019 तक के रिक्तियों को जोड़ करके स्टेट 2012 की परीक्षा में पास अभ्यर्थियों की बहाली करें। इसी से जुड़े एक ताज़ा अपडेट आपको बता दें, यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार बोर्ड ने अपना जो है केस नंबर, सबसे पहले आपको बता दें केस नंबर आपको मिल जाएगा सी डब्ल्यू जे सी, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और इसका केस नंबर है बीस जीरो पंचानवे ऑफ दो हज़ार उन्नीस। आज का जो है सुनवाई का कुछ अंश है, नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देंगे, आप इसे देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं in compliance of the order date सत्रह फरवरी दो हज़ार बीस। जी हाँ, आपको बता दें कि जज का नाम है अनिल कुमार उपाध्याय, जिसमें सबसे खास बात यह है कि जून 2019 के बाद वाले रिक्तियों पर क्या स्टेट 2019 की सॉरी स्टेट 2020 की परीक्षा में पास अभ्यर्थियों की बहाली होगी। एक बड़ा सवाल यह है कि क्या जून 2019 के बाद जो रिक्ति है उन सीटों पर क्या स्टेट 2020 की परीक्षा में पास अभ्यर्थियों की बहाली होगी। आपको बता दें यहाँ पर जब पटना हाईकोर्ट ने जून 2019 तक के रिक्तियों पर जो है स्टेट 2012 की परीक्षा में पास अभ्यर्थियों की बहाल करने का अगर ऑर्डर दिया है तो ये एक बड़ी खबर है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। और वहाँ जो है यहाँ पर हाईकोर्ट ने 2 मार्च 2020 को आपको बता दें यहाँ पर इस मामले पर अगली सुनवाई होगी। उसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं उसको बिहार जो है हाईकोर्ट में सबमिट करना होगा। यहाँ पर अप टू जून 2019 तक के रिक्तियों को यहाँ पर आप देख सकते हैं जून 2019 तक के रिक्तियों को जो है हाईकोर्ट में सबमिट करना होगा शिक्षा बिहार सरकार को। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि स्टेट क्वालिफाइड जो था 2012 में। और साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको बता दें यहाँ पर बिहार बोर्ड से जो है आज जवाब मांगा गया था, तो बिहार बोर्ड ने अपना एफिडेविट में ये एफिडेविट में ये कहा है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति सिर्फ जो है एग्जामिनिंग बॉडी है, मतलब ये सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम कराती है और यहाँ पर उसके पास वैकेंसी, यहाँ पर वैकेंसी के बारे में उसे नहीं पता, वो सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम कंडक्ट कराने की बॉडी है। और आपको बता दें यहाँ पर इस पर फाइनली एक सप्ताह का जो है यहाँ पर समय दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इस केस की अगली सुनवाई 2 मार्च 2020 को होगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक बड़ी खबर है आप सभी अभ्यर्थियों के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में हम आपको लिंक दे देंगे, आप इसे डाउनलोड करके भी इसे देख सकते हैं, या फिर पटना हाई कोर्ट का जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं।